नमस्कार, आप देख रहे हैं Dainik Bhaskar Uttarakhand U P. मैं हूं आपके साथ Akansha Thapa. डालते हैं एक नजर उत्तर प्रदेश की ताजा खबरों पर। राम मंदिर निर्माण के लिए उद्योगपतियों ने खोला खजाना, 9 करोड़ जुटाए। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की पहल पर शहर के उद्योगपतियों ने अयोध्या में राम मंदिर निर्माण के लिए बुधवार को खजाना खोल दिया है। मुख्यमंत्री की मौजूदगी में ही करीब 9 करोड़ रुपए की सहयोग जुटाई गई है। 1 करोड़ रुपए की सहायता राशि गोरखनाथ मंदिर की तरफ से आई है। करोड़ों के बैंक फ्रॉड में बसपा विधायक विनय शंकर तिवारी की बड़ी मुश्किलें, ईडी ने दर्ज किया केस। करीब सात सौ चौरावन दशमलव चौबीस करोड़ रुपए के बैंक फ्रॉड के मामले में सीबीआई के बाद अब प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने बसपा विधायक विनय शंकर पर अपनी कार्रवाई शुरू कर दी है। ईडी ने सीबीआई के केस को आधार बनाकर लखनऊ स्थित जोनल कार्यालय में बसपा विधायक समेत अन्य के विरुद्ध prevention of money laundering act के तहत केस दर्ज कर लिया है, जिसमें विनय शंकर व उनके परिवारजन के अलावा करीबियों व सरकारी कर्मचारियों को भी शामिल किया गया। गोरखपुर में अत्याधुनिक टाउनशिप का रास्ता साफ, जल्द तैयार होगा लेआउट। खोराबार में जीडीए की प्रस्तावित अत्याधुनिक टाउनशिप के लिए जल्द ही लेआउट तैयार हो सकेगा। इस योजना को बेहतर बनाने के लिए गोरखपुर विकास प्राधिकरण यानी जीडीए ने प्रतिष्ठित कंसल्टेंसी फर्मों से आवेदन आमंत्रित किया था। इसके लिए तकनीकी बोली खोली जा चुकी है और इसमें 6 फर्मों के प्रस्तावों पर विचार किया जा रहा है। मूल्यांकन का काम जारी है और जल्द ही वित्तीय बोली भी खोल दी जाएगी।
बहत्तरवें गणतंत्र दिवस भारत पर्व पर नगर पालिका नगीना बिजनौर उत्तर प्रदेश की तरफ से सभी देशवासियों और जनपदवासियों को हार्दिक शुभकामनाएं।
दिल्ली से गाजियाबाद आने वाली लेन दोपहर तक रही बंद। गणतंत्र दिवस पर किसान ट्रैक्टर परेड के दौरान दिल्ली से गाजियाबाद आने वाले वाहनों के लिए हाईवे की सभी लेन बंद कर दी गई थी। बुधवार को यातायात सामान्य होने की बात सुनकर दिल्ली की ओर से काफी संख्या में वाहन Ghazipur border U P gate highway से होते हुए पहुंच गए। लेन न खुलने से सैकड़ों वाहन चालक जाम में फंसे रहे। दोपहर करीब 12:30 बजे एक लेन खोलकर यातायात को सुचारू किया गया। कम होती रही किसानों की संख्या, मृतकों को दी गई श्रद्धांजलि। दिल्ली में उपद्रवियों के हमले के बाद बुधवार को U.P गेट पर जारी किसान आंदोलन का नजारा एकदम बदला हुआ था। कहीं ना कहीं हर किसान के मुंह से एक ही बात निकल रही थी कि जो कुछ हुआ वो अच्छा नहीं हुआ। सुबह से ही कुछ किसान सामान बांधकर घरों की ओर रवाना होने लगे। इससे मंच पर बैठे किसान नेता भी परेशान रहे। इसी के साथ आज के बुलेटिन में बस इतना ही। मैं Akansha Thapa आपसे विदा लेती हूँ। जाने से पहले एक संदेश, कोरोना संक्रमण से बचने के लिए मास्क का अनिवार्य रूप से और सही ढंग से प्रयोग करें। साथ ही सामाजिक दूरी का ख्याल रखें और नियमित रूप से अपने हाथ को धोएं। ताज़ा खबरों के लिए जुड़े रहिए Dainik Bhaskar Uttarakhand और U.P से। धन्यवाद।